को मिला। इतने सारे शॉट्स आज हमें सूर्य कुमार यादव के बल्ले से देखने को मिले। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 बस आने ही वाला है, उससे पहले सूर्य की ये फॉर्म, और वो भी 200 के स्ट्राइक रेट से, मतलब इक्यावन गेंदों में उन्होंने अपना शतक कंप्लीट करा 200 के स्ट्राइक रेट से।
बिल्कुल। हम्म।
ऐसा भी नहीं कि ज्यादा गेंदें खेल ली हो, एक अच्छे स्ट्राइक रेट से उन्होंने शतक कंप्लीट करा और वर्ल्ड कप से पहले। तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी चीज है, अच्छा हिंट है कि भैया वर्ल्ड कप में जा रहे हैं एक अच्छी फॉर्म के साथ और नम, नंबर्स के साथ जाएंगे, रन्स लगा के वर्ल्ड कप में जाएंगे, तो I think confidence बहुत ही ज्यादा हाई होगा अब सूर्या का।
हम्म। बिल्कुल दोस्तों, लेकिन इस मुकाबले में आपने नोटिस किया होगा भाई हैदराबाद टीम को। हैदराबाद वो टीम है जो जिस तरीके का क्रिकेट खेला था उन्होंने, हमें लगा था कि पहली टीम बनेगी प्लेऑफ में जाने वाली। अब हैदराबाद का जो जिस दिन हम कहते थे कि भाई जिस दिन ओपन अच्छा करेगी तो ये टीम अच्छा करती है, वैसी किसी हाल बेहाल ही इस टीम का।
हम्म।
जब ओपनिंग अच्छा करेगी तभी अच्छा करेगी, ये बात भी साफ हो गई, नंबर वन। नंबर टू चीज, ये जब चेज करते हुए फंसते थे, अब तो ये पहले बैटिंग करके ही फंस गए। अब जो इनका मिडिल ऑर्डर है फिर आज फ्लॉप हुआ है, बिल्कुल पूरी तरीके से कोई नहीं चला।
हम्म। बिल्कुल फिर फ्लॉप हुआ है। हम्म।
लेकिन बात अगर मुंबई इंडियंस की की जाए तो मुंबई इंडियंस के लिए आज मैं ये मानता हूं कि दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट थी आज। एक तो हार्दिक पांड्या, आ, मैं ये हार्दिक पांड्या को इस तरीके से बॉलिंग करते हुए देखना चाहता था कि भाई पुराने हार्दिक पांड्या कहां गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज हार्दिक पांड्या जिस टप्पे पे गेंद किया, जिस लेंथ पे गेंद किया है, जो सरप्राइज किया था नीतीश रेड्डी को, वो पटकी हुई गेंद, भाई इसी लेंथ के साथ तुम देखना चाहते थे हार्दिक पांड्या को।
हम्म। हम्म।
जो आज हार्दिक पांड्या अपनी गेंदबाजी के साथ दिखे हैं, कहीं ना कहीं पुराने रंग में लौट आए हैं हार्दिक पांड्या।
बिल्कुल, देखिए पुराने रंग में लौट आए और इवन आप ये बात कर भी रहे थे टॉस के टाइम पे कि भैया मैं हार्दिक पांड्या को देखना चाहता हूं, मैं भी देखना चाहती थी, लेकिन सरप्राइज पैकेज निकले हार्दिक पांड्या, जिस तरीके से उन्होंने किफायती गेंदबाजी करी।
जी। हम्म।
आप इकोनॉमी भी देखें, आज के मैच में सबसे कम इकोनॉमी सेवन पॉइंट कुछ की इकोनॉमी हार्दिक पांड्या की रही है। तो हार्दिक पांड्या ने न केवल विकेट्स लिए हैं मुंबई के लिए आज, बल्कि एक किफायती गेंदबाजी भी रही है, इकोनॉमिकल भी रही है, और ऐसी ही गेंदबाजी हमें वर्ल्ड कप में चाहिए।
हम्म।
ये पुराने वाले हार्दिक पांड्या लौट आए हैं। हालांकि बल्लेबाजी में अभी भी आज तो खैर उनकी बैटिंग आई नहीं, आज तो पैड पहन के वो खड़े हुए थे, बैठे हुए थे पैड पहन के, लेकिन सूर्यकुमार यादव और तिलक वर्मा ने इतनी बड़ी साझेदारी कर ली थी, लगभग सौ रन की साझेदारी कर ली थी कि हार्दिक को मौका ही नहीं मिला। बट बैटिंग में भी अगर ऐसा कुछ कमाल कर दे तो मजा आ जाए। और कप्तानी जिस तरीके की आज उन्होंने करी है, अगर पहले मैचेस में ऐसी कप्तानी करते तो शायद मुंबई का ये हश्र नहीं होता,
बिल्कुल, आपने बैटिंग की बैटिंग का मौका ही नहीं मिला आज।
मौका नहीं मिला।
बैटिंग अगर आती तो, तो वहां पे भी छक्के लगाते हुए नजर आते।
हम्म।
लेकिन भाई मुंबई की भी दिक्कत है, मुंबई का कंसर्न ये है कि वो पावर प्ले में विकेट्स गवा देते। आज भी थर्टी वन पे तीन हो गए थे।
हम्म। हम्म।
अब वहां से किसी को उम्मीद ही नहीं थी कि भाई एमआई इस तरीके से खेलेगी, लेकिन मानना पड़ेगा एमआई के लिए स्काई ने जो काम किया है और जो फिनिश किया इनिंग, भाई ये चाहिए था सूर्य कुमार यादव, क्योंकि हम मानते थे फिफ्टी बना दी, सिक्सटी बना दिए, बट मैच फिनिश, फिनिश करके नहीं आए।
हम्म। जैसे पिछले मैच में ही देख लीजिए ना, पिछले मैच में भी अर्धशतक, हाँ अर्धशतक लगाया था, लेकिन मैच फिनिश नहीं करके आए थे।
फिफ्टी सिक्स बनाए थे I think उन्होंने। हम्म।
हम लोग जब सूर्या से ये चीज एक्सपेक्ट करते हैं कि भैया सूर्या खेल रहे हैं, तो यही चीज निकलती कि यार सूर्या खेल रहे हैं तो फिनिश करके आएंगे, मैच को जिता के आएंगे, और आज ऐसा ही देखने को मिला, क्योंकि अर्धशतक तो उन्होंने पिछले मैच में भी लगाया था बट फिनिश नहीं कर पाया था।
जी।
टिम डेविड भी अपना विकेट फेंक के चले गए थे, बट आज सूर्या प्रॉपर फॉर्म में नजर आए।
हम्म।
क्यों उनको टी ट्वेंटी का सबसे सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज कहा जाता है, आज उन्होंने एक बार फिर से बता दिया है।
बिल्कुल, फिर, फिर से बता दिया। और हम कहते हैं मिस्टर 360 डिग्री, ये तो उससे बियॉन्ड चले गया जिस तरीके का आज इनकी हाई शॉट ऑफ रेंज हम हमेशा कहते हैं कि कहीं भी छक्का मार देते हैं और जो मुश्किल है उसको तो ये आसान बना देते हैं।
मिस्टर 360। हम्म। हम्म।
और आज मुंबई ने भी इस टारगेट को बड़ा आसान बना दिया।
हम्म।
वैसे दोस्तों आज के मुकाबले में एमआई ने टॉस भी जीता और मैच भी जीता।
हम्म।
पहले हमें लगा था कि यार एसआरएच को बैटिंग करने के लिए भेज दिया, लेकिन हम आपको दिखाएंगे अभिषेक शर्मा, ये जो ग्राफिक्स के जरिए भाई ग्यारह बनाए सोलह गेंदों पर, लेकिन बड़ा खुश हुआ मैं जब बुमराह ने गेंद फेंका, राउंड द विकेट आए अभिषेक को और फिर उसके बाद वो जो एंगल के साथ बाहर गेंद निकला वो एज लगा और फिर बड़ा आउटस्टैंडिंग कैच पकड़ा पीछे विकेट के।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन बुमराह इसी रंग में दिखे, बस ये उम्मीद है। जो आज तीन खिलाड़ी थे ना, जसप्रीत बुमराह हो चाहे सूर्य कुमार यादव हो या हार्दिक पांड्या हो, तीनों ने नो डाउट फैबुलस काम किया अपनी टीम के लिए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
बट एक और कसक, एक और दिक्कत, वही रोहित की।
हम्म। रोहित शर्मा बिल्कुल, देखिए चार पांच, हाँ समझ नहीं आया एक्चुअल में।
और रोहित करना क्या चाहते थे वो मुझे भी नहीं समझ में आया।
और आज तो टी नटराजन भी नहीं थे, आज तो कप्तान साहब थे सामने, पैट कमिंस ने इनको आउट किया था, तो आज तो टी नटराजन कोई लेफ्ट आर्म सीमर भी नहीं आपके सामने था।
हम्म हम्म
आज रोहित क्यों इतना गलत शॉट खेल के आउट हो गए समझ ही नहीं आया। रोहित की अगर पिछली पांच पारियां उठा लीजिए, सिंगल डिजिट में उनकी नंबर, मतलब सिंगल डिजिट में उनका स्कोर है।
हम्म
वो शतक के बाद, वो स्लो शतक के बाद मुझे लग रहा है कि वो भूल गए हैं रन बनाना, जिस तरीके से आज वो परफॉर्म कर रहे थे, क्लूलेस नजर आए, मतलब समझ नहीं आ रहा था उनको कि कहां मैं शॉट मारूं। और पैट कमिंस को इसीलिए लेके आए थे उनके सामने कि पैट कमिंस उनको थोड़ा सा रोटेट करेंगे, थोड़ा सा उनको नहीं होते, वो कर दे, क्लूलेस कर देंगे कि अब क्या करूंगा कि मैं।
हम्म हम्म हम्म
तो मुझे लग रहा है कि रोहित शर्मा के सामने पैट कमिंस जबरदस्ती इसीलिए ओवर करने आए थे कि विकेट चाहिए था उनको।
बिल्कुल, लेकिन भाई जब रन आते हैं ना बैट से तो फिर ये शॉट भी कहीं ना कहीं दर्शकों में जाकर गिरता, जो रोहित मारना चाहते थे बेसिकली, लेकिन जब रन नहीं आते तो फिर ये हाल हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जिस तरीके के थर्टी वन पे तीन हो गए थे, भाई किसी ने सोचा नहीं था कि मुझे तो लगा था कि यार ये भी गया मुकाबला, गई भैंस पानी में, लेकिन फिर वो सूर्य कुमार यादव और तिलक वर्मा ने जो बैटिंग की है, जो पार्टनरशिप की है, और बिल्कुल ये तो एक तरफा जीत कह लीजिए आप।
हम्म। ये भी क्या, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लास्ट में आके तो ये लगा था कि अभी तो भाई दो या तीन और छोड़ देंगे।
रन बॉल्स थी लास्ट बॉल, लास्ट उसमें आके।
और यकीन मानिए दोस्तों, ये मैच उन्होंने सिर्फ और सिर्फ 17.2 ओवर में जीत लिया, यानी कि इतनी सारी गेंदें छोड़ दी पीछे।
हम्म।
लेकिन ईशान किशन फिर से वही इनकंसिस्टेंसी इस खिलाड़ी के पूरे सीजन में अब तक दिखी है आईपीएल 2024 में।
हम्म।
आज भी सिर्फ नौ बनाए। नमन धीर, इनको कुछ समझ ही नहीं आया था कि कर ये टेस्ट खेल रहे थे जी।
ये टेस्ट खेल रहे थे, इवन हम लोग बात भी कर रहे थे कि ये टेस्ट क्रिकेट खेल रहे थे, नौ गेंदें इन्होंने ली हैं और इतने ज्यादा रन इन्होंने बना दिया।
हम्म हम्म
अगर आगे एक होता तो मैं मानती, बट वो जीरो ही था। पीयूष चावला, पुरानी चावल।
और ये पुराने चावल, इनकी आप बात कर रहे थे पीयूष चावला, पीयूष चावला और हार्दिक पांड्या तीनों दोनों ने तीन तीन विकेट झटके हैं और आज चार में तैंतीस और तीन विकेट, और बड़े इंपॉर्टेंट विकेट तीनों।
हम्म। हम्म।
आ, मैं तारीफ करना चाहूंगा पीयूष चावला की, क्योंकि उन्होंने ट्रेविस हेड को आउट किया।
हम्म।
हेड भी हेडेक बन गए थे, एक बार 48 बना चुके थे और एक ही ऐसे खिलाड़ी थे जिन्होंने अच्छी पारी खेली।
हम्म। हम्म।
Apart from that I think run ही नहीं किसी के भी, लेकिन पीयूष चावला की तारीफ करनी पड़ेगी भाई जिस तरीके की गेंद की उन्होंने।
बिल्कुल।
और ना सिर्फ वो जो वेरिएशंस हैं वो लेकर आते हैं अपनी गेम में, कहीं ना कुछ तो नया करना चाहते हैं वो, और आज उनके वो कारगर रहे सारे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल कारगर। और देखिए पिछले सीजन ही देख लीजिए, Piyush Chawla leading wicket taker थे मुंबई इंडियंस की तरफ से। किसने सोचा था कि पीयूष चावला जैसे खिलाड़ी, मतलब बहुत ज्यादा एज हो गया, एक्सपीरियंस हाँ बहुत ज्यादा है, बट किसने सोचा था कि पिछले साल आएंगे और इस तरीके का चमत्कार कर जाएंगे और इस साल भी कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब इनकी स्पिन गेंदबाजी सामने वाले को एक्चुअल में डरा देती है। अब हैदराबाद वालों को भी नहीं छोड़ा इन्होंने।
हम्म।
साथ साथ हार्दिक पांड्या की एक, एक गेंद की बहुत ज्यादा मैं तारीफ करूंगी जो उन्होंने मार्को येंसन को मारी थी, बोल्ड मारा था उनको, वो गेंद बहुत ही ज्यादा बेहतरीन थी।
जी बिल्कुल।
वो लगा जिस तरीके से विकेट्स उन्होंने उखाड़ के रख दिए थे मार्को येंसन के, लगा कि यार ये पुराना हार्दिक पांड्या वापस आ गया है जो हमने एक दो साल पहले देखा था, जो गेंद से भी अच्छा करता था, जो बैट से भी अच्छा करता था।
हम्म।
कप्तानी तो चलिए अभी हटा दीजिए, बट गेंद और बैट से जो अच्छा करता था वो देखा। साथ साथ आज अंशुल कंबोज की बात करनी पड़ेगी आज मोनू, क्योंकि यार डेब्यू मैच था और ट्रेविस हेड को आउट करा उन्होंने पहले, बट उसके बाद ट्रेविस हेड जो है नो बॉल, मतलब ये नो बॉल रहा था, उसके बाद वो नो बॉल से चूक गए थे, ट्रेविस हेड वापस आए, उसके बाद ट्रेविस हेड का दोबारा कैच छोड़ा, फिर उसके बाद मयंक अग्रवाल को आउट किया।
डेब्यू मैच था इनफैक्ट। हम्म। नहीं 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 नहीं। हाँ बिल्कुल। हम्म।
तो मयंक अग्रवाल इनका पहला डेब्यू विकेट था।
हम्म, मयंक अग्रवाल यार। हम्म।
अदरवाइज ट्रेविस हेड अगर का अगर ये नो बॉल नहीं डालते तो ट्रेविस हेड इनका डेब्यू विकेट होता।
हम्म।
आप सोचिए किसी गेंदबाज के लिए ट्रेविस हेड का विकेट पहला डेब्यू विकेट हो रहा है। अब ट्रेविस हेड इतने बड़े बल्लेबाज का, तो I think वो छोड़ दिया, बट एक्चुअल में अच्छी खासी गेंदबाजी इन्होंने करी है।
हम्म। नहीं, न- मानना पड़ेगा अंशुल कंबोज को भी यार, जिस तरीके का बड़ा प्लेटफॉर्म मिला और उनका पहला ही मैच जब किसी का हो और डेब्यू मैच में मतलब डंडे अ, समझ ही नहीं आया था उसको मयंक अग्रवाल को तो करना क्या है, ना वो आगे गए ना पीछे गए, बड़ी अच्छी लेंथ पर गेंद की थी।
हम्म, बहुत ज्यादा। हम्म, पहला मैच है बिल्कुल, समझ नहीं आया एक्चुअल में। हम्म, और ऑलराउंडर हैं ये कि बैटिंग तो इनकी खैर आई नहीं, ऑलराउंडर है ये।
जी जी। हम्म। हम्म।
अब उम्मीद करेंगे अगले मैच में हमें इनकी बैटिंग भी देखने को मिले।
हम्म।
तो I think अगर बैटिंग में भी कुछ कमाल कर जाते हैं तो नीतीश रेड्डी, अंशुल कंबोज, हार्दिक पांड्या की जगह खाने को तैयार है मुझे लग रहा है। खैर नीतीश रेड्डी ने आज कुछ करा नहीं, बट यार एक मैच से आप किसी का वो चीज डिसाइड नहीं कर सकते ना।
आज नीतीश रेड्डी शायद रेडी नहीं थे खेलने के लिए, आज रेडी नहीं थे क्योंकि जल्दी आउट हो गए वो शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद पर।
हाँ, रेडी नहीं थे, आज रेडी नहीं थे। हम्म, हम्म।
लेकिन दोस्तों हमने मैच देखा भाई, वानखेड़े का मैदान था, एक तरफ मुंबई इंडियंस थी, दूसरी तरफ सनराइजर्स हैदराबाद थी, लेकिन सन किसका राइज हुआ वो मुंबई इंडियंस का हुआ। लेकिन एक ऐसे खिलाड़ी भी थे जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहे, हर कोई आ, कहते ना जैसे आपने कहा कमाल कर दिया, इस खिलाड़ी ने कमाल कर दिया और मेरे फेवरेट थे।
और आपके फेवरेट इस मैच में?
आज हमने उम्मीद लगाई थी कि ये खिलाड़ी तुरुप का इक्का होगा इस टीम के लिए, और कैप्टन जब इस तरह का परफॉर्म कर दे फिर बल्ले बल्ले भाई। हमारा खास सेगमेंट है Okinawa effective player of the match कौन आज के मुकाबले में, क्योंकि जो ओकिनावा की स्कूटी आती है वो कॉस्ट इफेक्टिव तो है ही है, माइलेज बड़ा शानदार देती, तो कुछ शानदार खेल दिखाया इस खिलाड़ी ने। ये देखिए आपकी स्क्रीन पर Okinawa effective player of the match, देखिए Hardik Pandya, one and only one, चार ओवर में इकतीस रन और तीन विकेट, और बड़े तीनों बड़े इंपॉर्टेंट विकेट थे।
बहुत इंपॉर्टेंट विकेट। देखिए इन्होंने कहीं ना कहीं पलट के रख दिया था हैदराबाद की बल्लेबाजी को।
हम्म।
जिस तरीके से हम बोल रहे हैं कि दो तीन मैचेस अगर आप पीछे के उठा के ले लीजिए, Hardik Pandya with the ball बहुत ही ज्यादा इंप्रेस कर रहे हैं। बैटिंग में उतना नहीं कर रहे बट गेंदबाजी में बहुत ज्यादा इंप्रेस कर रहे हैं। साथ साथ इकोनॉमी में अगर आप ध्यान दें सेवन पॉइंट एट ज़ीरो की इकोनॉमी है।
हम्म।
अगर इस मैच में देखें मुंबई इंडियंस की तरफ से सबसे अच्छी इकोनॉमी आज हार्दिक पांड्या की है, तो मुझे लग रहा है आज हार्दिक पांड्या ने गेंद से तो ट्रोलर्स को जवाब दे दिया है, अब बल्ले और कप्तानी से बचा हुआ है।
हम्म।
साथ साथ इस इस गेंदबाजी के साथ, इस फॉर्म के साथ अगर वर्ल्ड कप जाएंगे तो वो इन्हीं के लिए अच्छा है और हम टीम इंडिया के लिए भी अच्छा है, हम फैंस के लिए भी अच्छा है। साथ साथ अगर बल्ले से थोड़ा सा योगदान और दे दे, अर्धशतक वगैरह लगा दे, सत्तर अस्सी पे पहुंच जाए बल्ले से, तो ये और भी अच्छा हो जाएगा।
हम्म।
तो एक ऑलराउंड कंप्लीट पैकेज जो है वो तैयार हो जाएगा। बट हार्दिक पांड्या ने डेफिनेटली आज बहुत ज्यादा इंप्रेस करा है। थोड़े से लय में भी नजर आ रहे थे, क्योंकि जब विकेट वो ले रहे थे तो सेलिब्रेट करते हुए नजर आ रहे थे।
हम्म।
आज से अभी इस मैच से पहले आपने देखा होगा, पिछले मैच में भी उनके दो विकेट थे, सेलिब्रेट इस तरीके से नहीं कर रहे थे, बट आज के मैच में सेलिब्रेट भी कर रहे थे।
जी। हम्म।
It means वो थोड़ा थोड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा है, वापस आ रही है वो चीजें।
हम्म आ रहा वापस और आना जरूरी भी था क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बड़ा इंपॉर्टेंट था तीनों खिलाड़ियों का चलना, लेकिन कहीं ना कहीं भाई एसआरएच को एक बड़ा झटका दिया है यार।
हम्म जरूरी है एक्चुअल में। हम्म हम्म हम्म
एसआरएच की हम कहते हैं ना कि कुछ उलट फेर करेंगे।
डिफेंड करते हुए नहीं जीत सकती है, वो हार सकती है।
हम्म।
आज पहली बार आईपीएल 2024 में डिफेंड करते हुए हार गई है हैदराबाद, बड़ी चीज, खेल बिगाड़ने उतरी है।
हम्म। वही हमने कहा भी था कि खेल बिगाड़ने उतरेगा आज, तो बिगाड़ दिया खेल इनका। अब इनके इक्वेशंस बड़े मुश्किल हो गए, उस पर भी बात करेंगे भाई पॉइंट टेबल में क्या हालचाल हुए।
हम्म
लेकिन उससे पहले भाई वानखेड़े स्टेडियम में जब दोनों टीमें आमने सामने थी तो आज बहुत कुछ हमने देखने को मिला। अगर आपने कुछ मिस कर दिया हो तो हम वो काम कर देते हैं। हमारा खास सेगमेंट है Okinawa colourful moment of the match क्या क्या है, क्योंकि ओकिनावा की जो स्कूटी है वो सात से आठ कलर में आती है और आज तो कई लोग नीले कलर में खरीदना चाहेंगे क्योंकि आज तो वहां पे ब्लू ब्लू था।
<laughs> बिल्कुल, नीला समंदर।
बिल्कुल, तो सूर्य कुमार यादव की पारी हमने देखी, हार्दिक पांड्या की बॉलिंग देखी, इसके अलावा और भी बहुत कुछ देखा। चलो देख ही लेते हैं करके झलकियां वो क्या क्या खास थी।
हम्म
आज देखिए दोनों कैप्टन आज मैदान पर आए और हमें लगा था कि यार एसआरएच से बैटिंग करवा ली, और ये पैट कमिंस ये बड़ा इफेक्टिव रहते हैं, चाहे बॉल के साथ नहीं तो बैट के साथ।
हम्म बिल्कुल, चाहे बैट के साथ है। देखिए बिल्कुल आपने पीयूष चावला भी देखे होंगे, पुराने चावला है, इनकी भी गेंदबाजी बहुत ज्यादा कारगर साबित हुई। पैट कमिंस भी आए थे और पैट कमिंस ने आखिरी में आके चौके छक्के लगाए, तब जाके इतने स्कोर तक पहुंचे। अदरवाइज अगर पैट कमिंस की वो बल्लेबाजी नहीं होती तो डेढ़ सौ में सिमट के रह जाती हैदराबाद की टीम। तो I think बहुत ही अच्छा कॉन्टेस्ट हमें देखने को मिला। मुंबई इंडियंस ने काम पूरी तरीके से खराब कर दिया हैदराबाद की टीम का। हैदराबाद जो अभी तक।